दोस्तो सुरेवंसिफ फिल्म से काफी बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है जिया दोस्तो सुरेवंसिफ फिल्म वही है जो कि 2020 में रिलीस की जाने बाली थी नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिरकार अब सुर्यवंसिफ फिल्म कब रिलीस की जाएगी और क्या नई अपडेट सामने आई है तो दोस्तो सब्सक्राइब करने टॉप अपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तो सुर्यवंसिफ फिल्म की बात करें तो मार्च 2020 में ये फिल्म रिलीस की जाने बाली थी 24 तारीक को अब दोस्तो कोरोना और लॉकडाउन के वज़े से इस फिल्म को रिलीस नहीं किया जा सका सायद भगवान को कुछ और ही मनजूर था ऐसे में दोस्तो फिल्म का पहला ट्रेलर भी रिलीस हो चुका था और फिल्म के ट्रेलर ने सिर्फ और सिर्फ 24 घंटों के अंदर ही अंदर 50 million views क्रॉस कर लिये थे जो कि उस टाइम का ट्रेलर का सबसे बड़ा रिकॉर्ड था और सभी फिल्मों के ट्रेलर को इस सुर्यवंसी फिल्म के ट्रेलर ने पीछे छोड़ दिया अब ऐसे में दोस्तों आप सोच सकते हैं कि जब ट्रेलर ने इतने बड़े रिकॉर्ड्स बनाए तो फैन्स कितने जादा उतसाहित थे इस फिल्म को देखने के लिए लेकिन फिल्म को नहीं देख पाए अब ऐसे में दोस्तों लेटेस्ट अपडेट ये निकल कर सामने आ रही है फिल्म के रिलीज डेट को लेकर कि जो फिल्म के प्रोड्यूसर है डिलाइंस इंटर्टेन्मेंट उन्होंने इस बात का कन्फरमेशन दिया है कि जो फिल्म है इसको रिलीज कर देंगे हम 26 मार्च को जी हाँ 26 मार्च 2021 के मौके पर आप लोगों को ये फिल्म सिनमा घरों में देखने को मिलेगी साथी साथ उन्होंने एक और कंडिशन रखा कि जब फुल उकुपेंसी हो जाएगा थियाटर्स का तब ही हम इस फिल्म को रिलीज करेंगे वैसे भी दोस्तों आपको बता दें कि अब फेबवरी से ही पूरे थियाटर्स ओपन कर दिये जाएंगे फुल उकुपेंसी के साथ अब ऐसे में दोस्तों फिल्म को देखने के लिए पब्लिक उमर पड़ेगी जो हमारी रिलीज डेट आएगी 26 मार्च उस दिन आपको बताते चले दोस्तों कि सुर्यवंसी फिल्म जो है एक ऐसी फिल्म है जिसको लोग जो हैं काफी ज़्यादा पसंद करने वाले हैं साथी साथ दोस्तों आपको बताते चलें कि इस फिल्म के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेंगे एक्षे कुमार, कैट्रीना कैफ, अजय द्यूगन, रनवी सिंग तो दोस्तों आप लोग कितने साथा एक्साइटेड है 26 तारिक के लिए जो कि फिल्म की रिलीज डेट होने वाली है कमेंट सेक्षन में लिखे ज़रू बताईएगा सब्सक्राइब कर दोस्तों टॉप अप लोगों की आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहें बॉलिवुड से सबसे पहले धन्यवाद